हेलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपका इस चैनल पर दोस्तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है दोस्तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया है क्यों आप अपना वर्टसेप कैसे बचा सकते हो किसी हैकर से जी हां दोस्तो अगर आपका वर कैसे बचाना है यह मैंने इस वीडियो में आपको बताया है तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे इतना कहूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप अगला वीडियो देख पाएं जी हां दोस्तों जिस तरह से आप इंस्टाग्राम पे होगे तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो तो आपको अगर पीसी पे आपको किसी का वाटसेप हैक करना है तो आप एक वैबसाइट सर्च करना है वाटसेप वैब और एंटर कर दीजिए वाटसेप वैब जब आप इस वैबसाइट पर जाएंगे तो आपको एक कोड सा दिख जाएगा अपने कंप्योटर पे ऐसे यह आप फोन पर भी कर सकते हैं मैं आपको फोन का तरीका भी अभी बता दूँगा इस तरह से यह कोड है ये आपको उस इंसान के फोन से स्कैन कर देना है जैसे कि ये फोन जो है इस फोन का WhatsApp मुझे हैक करना है तो मुझे इसके WhatsApp में जाना है और उपर जो ये तीन डॉट्स है इस पे क्लिक करना है फिर से देखिए यहां पे जो टॉप राइट कॉर्णर पे ये तीन डॉट्स आ रहे है इस पे क्लिक करना है और ये देखिए WhatsApp वैब का उप्शन एक है WhatsApp वैब ये WhatsApp वैब का उप्शन है इस पे क्लिक कर देना है तो इस तरह से आपको ये code hack करना है और ये scan हो गया बस इतना सा करने के बाद ये code scan होगा और देख लीजे आप आपके PC पे WhatsApp लोड हो गया तो आप इसी पे भी क्लिक कर सकते हैं ये देखिए ये ही WhatsApp आपके computer पे आ सकता है अगर आपको आप फोन पे किसी का WhatsApp hack करना है तो आपक एक application डाउनलोड करना है अपने फोन में जिसका नाम है what scan for WhatsApp वो प्ले स्टोर में आपको मिल जाएगा मैं आपको दिखा दूँगा यहां पे प्ले स्टोर खोल देते हैं और सर्च कीजिए what scan for WhatsApp ये वाला ये आपको अपने फोन में इंस्टॉल कर देना है और उसी तरह से आपको code scan कर देना है जिस तरह से मैंने अभी code scan किया था उसी तरह से आपको code scan करना है और आप उसका WhatsApp देख सकते है बस इसी तरह से जिस तरह से अभी PC पे चल रहा है अगर आप आपको देख है कि आपका WhatsApp hack हुआ है या नहीं उसके लिए आप क्या करेंगे WhatsApp खोलेंगे अपना WhatsApp खोलेंगे और उपर जो तीन डॉट्स है इस पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद आपको फिर से WhatsApp वेब का option एक आ रहा है WhatsApp वेब का option आपको दिख रहा होगा यह देख लिए आप WhatsApp वेब इस पर क्लिक करेंगे फिर से जो यहाँ पर दिखा रहा है करण्डली एक्टिव लॉग आउट फ्रॉम आल कंप्यूटर मतलब आपका WhatsApp हैक हो रहा है इस वक्त को यह आपका WhatsApp देख रहा है तो आप लॉग आउट फ्रॉम आल कंप्यूटर पर क्लिक कीजिए और लॉग आउट पर क्लिक कीजिए जिसने भी आपका WhatsApp हैक किया होगा उसका WhatsApp बंद हो जाएगा यह दिख लीजिए बंद हो गया अगर आप फिर से देख लीजिए म अगर आपको देख रहे हैं तो इस तरह से तीन डॉट्स पर क्लिक करके WhatsApp पर जाके लॉग आउट फ्रॉम आल कंप्यूटर यह देखिए लॉग आउट फ्रॉम आल कंप्यूटर इस तरह से आपके फोन में आएगा और इसको कर दिए और यह आपका हैक होने से बच जाएगा तो दोस्तों एक छोटा सा कोड स्कैन करने से आपका WhatsApp हैक हो सकता है तो अगर आपका WhatsApp हैक हो आए तो आप भी देख लीजिए कि आपका WhatsApp हैक तो नहीं हुआ है अगर आपने किसी को अपना फोन पांच सेकंड के लिए भी दिया हो आए तो आपका WhatsApp वह हैक कर सकता है तो इससे आप ध्याद रखिए इसका किसी को अपना फोन मत दीजिए और अगर आपने दिया हुआ है तो इस तरह से चेक कीजिए कि आपका WhatsApp हैक तो नहीं हुआ है तो दोस्तों मुझे उमीद है कि ये वीडियो आपके लिए helpful साभित हुआ होगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो के नीचे जो like का बटन है उसको दबा दीजिए इस वीडियो को like कीजिए और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको रोज रोज इसी तरह से helpful वीडियो ले के आऊं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है आपको चैनल के नीचे इसको दबा दीजिए ताके आप नेक्स्ट वीडियो को देख पाए तो दोस्तों अगले वीडियो में मि